तो साथ ग४न्टे सोते थे मतलब ओवरला तुम एक दिन में साथ ग४न्टे सोते थे हाँ तो वह साथ दिन तख अगर तुम ने इसी चीज को बढ़ा दीया ना तो मेरे भाई ऐसा ओजाएगा कि तू फिर दस गंटे चालो हो जाएगा सोना फिर दस गंटे चालो हो जाएगा तू सोना फिर तो उसको भी continue कर बेटा ये दस गंटे भी भढ़ेंगे उसको भी continue कर तो कैसर ऐसा भी हो सकता इंसान 24 गंटे सो जाए ऐसा भी होता है इंसान 24 गंटे सो जाए ऐसा हो सकते सर क्या मजाग कर रहे हो यार ऐसा पोसीबली नहीं है कोई इंसान 24 गंटे कैसे सो सकता है मैं बोलता हूं कमबक खुली आखों से भी सोया जाता है मेरे बच्चे अगर तुम पढ़ाई नहीं कर रहे है अपने करियर के लिए कुछ नहीं कर रहें तो भाई तुम सोई तो रहो कौन कमबक कहता है सला आखें खोल ली तो जगा है अरे दिल की आखें खोल ली होती है भाई ये आखें नहीं खोल ली होती यार आखें दिल की खोल ली होती है कि वो दिल लगे पढ़ाई में आखें इसकी खोल ली है इन आखों को खोली भी नहीं कहते मैंने हजारों के फ्यूचर बरबाद होते देखें है खुली आखों से सोते थे वो कहते हैं जगा हूँ मैं मैं अचर आठ गंटे सोता हूँ वह मुरक तू 15 गंटे सो रहा है क्यों क्योंकि 8 गंटे तू सो रहा है हाँ और 7 गंटे तू बरबाद कर रहा है तो तू सोई या जगे क्या फरक पड़ता है यार तू सो तो रहा ही है तू सो तो रहा ही है भाई तिरे future के लिए तो तु सो रहा है ना बाहर में गये मिरे को क्या फरक पड़ता है हमें क्या फरक पड़ता है भै तो जगे या सोई तो मिरे बच्चे याद रखना जो तू 8 और 7 है न तू 15 गंटे सोता है बच्चों की इतनी गंधी आदत है वो यह सोचते हैं जब बैड पर लेटके यू सोते हैं यू आखे बंद होती हैं वो उसको सोना दे बोलते हैं मैं कहता हूँ बेटा आप जीवन के इतनी कीमती समय पर खड़े होना इस कीमती समय में हर वो लमहा जो तुम्हारे future के लिए तुमने नही जिया वो लमहा तुम सोई ही हो खुली आँखों से या बंद फर्क कोई नहीं पड़ता बस समय को तुमने आग लगाई है वो आग जैसे तैसे लगी हो मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता ये बात पहले बात फिक्स कर लो पने दिमाग में आई जी बिटा दूसरी बात जितना सोगे न उतना ही फ्यूचर को खोगे एक समय ऐसा आएगा भगवान ना करे ऐसा हो बिटा मैंने कहा ना मेरी सब्दों को कडवे हैं बड़ दिल पे जरूर लेना उनको ताकि आपको चीज़े समझ में आए आज तु सो ले पिटा अगर काम्याब नहीं हुआ न आगे जाके ऐसी नोकरी लगनी है ऐसी नोकरी लगनी है कि चाहा कर भी सो नहीं पाएगा तु तुझे नींद आएगी बड़ तु सो नहीं पाएगा क्योंकि तरह घर पे तरी फैमिली और तरी